हम लोग बात कर रहे थे ह्यूमन टीथ का, तो टीथ में, ठीक है, अब हम लोगों को जो डिस्कस करना है ये क्या है, ह्यूमन टीथ। अब ह्यूमन टीथ को हम लोग क्या बोले कि ह्यूमन टीथ को तीन पार्ट में हम लोग डिवाइड करते हैं। एक पार्ट जो आपको दिखता है, इसको हम लोग क्या कहेंगे, जो दिखता है, जो एक्सपोज्ड पार्ट है, the exposed part of the teeth, जो दिखेगा, ठीक है, जो पार्ट आपको दिखता है एक्सपोज्ड पार्ट, जब आप हँसते हैं, ठीक है, ऑफ the tooth. अब ये जो टूथ का एक्सपोज्ड पार्ट है इसको हम लोग क्या कहेंगे, क्राउन कहेंगे, ठीक है। अब इसके बाद आ जाइए, ये जो दिख रहा है आपको पूरा व्हाइट कलर का जो दिख रहा है, इससे ऊपर वाले पोर्शन को, मीन्स इससे जो ऊपर का पोर्शन है, जो ये एक्सपोज्ड पार्ट है, बाहरी पार्ट है, ठीक, इसे हम लोग बोलते हैं क्राउन। अब जो पार्ट, जो पार्ट आपका क्या होगा, गम में एम्बेडेड होगा, ठीक है, जो पार्ट गम में एम्बेडेड है इस पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, ये जो पार्ट है जो गम में एम्बेडेड होगा, लास्ट क्लास में बात किए थे, ये क्या कहेंगे, नेक, ठीक है। और जो बोनी सॉकेट में है इसको हम लोग कहेंगे, ठीक, रूट। इसको क्या कहेंगे, रूट। और रूट जो होगा ये कहाँ मिलेगा आपको, एम्बेडेड, एम्बेडेड इन जॉ, ठीक है। तो ये बोनी सॉकेट में जो टूथ का पार्ट होगा इसको रूट कहेंगे। जो गम में होगा, ये नेक जो होगा ये कहाँ होगा, कवर्ड बाय the gums, ये गम्स में मिलेगा, ठीक है। तो तीन पार्ट है, क्राउन है, नेक है एंड रूट है। फर्स्ट पोर्शन जो हम लोग बात कर रहे हैं, फर्स्ट पोर्शन क्या बात कर रहे हैं, ये आपका हो गया क्राउन। ये जो पोर्शन देख रहे हैं, ये रेड वाला जो यहाँ से यहाँ तक जो पोर्शन है, ये, ये इसको हम लोग कहेंगे नेक। और ये पूरा जो बोन में एम्बेडेड है, ऊपर से यहाँ से लेके यहाँ तक जो एम्बेडेड है, इस पोर्शन को हम लोग कहेंगे जॉ, ठीक है। अब आ जाइए, जब आप दांत को देखते हैं तो जो ये आपको वाइट दिखता है, ठीक, इनामेल, ठीक, इनामेल जो है ये क्या है आपका white portion of the teeth. और इस ये क्या होगा, enamel is the hardest, hardest part होगा आपके बॉडी का। इनामेल क्या है, it is the hardest part. अगर इनामेल का बात करें, इनामेल जो होगा it is the hardest part of the body. और ये क्या होगा, आउटर कवरिंग है, ये आउटर कवरिंग है, आउटर कवरिंग या आउटर पार्ट कह सकते हैं, कवरिंग ऑफ the teeth.
ठीक है, अब इसके जस्ट नीचे आ जाइए, इसको इधर ले आइए। अब इसको इसके नीचे आ जाइए, जो एक है डेंटिन, दूसरा जो हम लोग स्ट्रक्चर देख रहे हैं डेंटिन। ठीक है, अब इस डेंटिन को हम लोग क्या बोलते हैं कि ये जो टिथ का जो मेन पोर्शन होगा ये क्या होगा, डेंटिन होगा। डेंटिन जो है, dentin is the main part of the teeth. ये टिथ का मेन पोर्शन होगा। ये क्वेश्चन आता है कि which one of the following is the main part of teeth. Teeth का जो मेन पार्ट होगा इसको हम लोग डेंटिन कहते हैं and it is formed by the odontoblast cell. ठीक है, ये कौन बनाएगा, ओडेंटोब्लास्ट सेल होता है, ये ओडेंटोब्लास्ट सेल फॉर्म करता है। It is formed by the odontoblast blast cell. ये भी एक आपका यहाँ पे एमसीक्यू होगा। ठीक, और ये जो इनेमल है, इनेमल जो होगा it is formed, इसको जो सेल बनाता है इसको बोलते हैं it is formed by the ameloblast, ameloblast cell. ठीक है, अब आ जाइए डेंटिन के नीचे एक कैविटी होगा और इस कैविटी को हम लोग बोलते हैं पल्प कैविटी। यहाँ पे देखिए ये जो स्ट्रक्चर होगा इसको हम लोग क्या कहेंगे, पल्प कैविटी। ठीक, ये पल्प कैविटी में क्या रहेगा, आपका जो ओडेंटोब्लास्ट सेल है, the odontoblast cell, अगर हम लोग यहाँ पे इस फिगर में देखें तो इस जगह पे आपको इधर इधर ठीक ये ओडेंटोब्लास्ट सेल्स मिलेगा और इसी पल्प में, ठीक है, पल्प में नीचे की तरफ से एक होगा एपाइकल फोरामेन, एक कैविटी होगा जिस कैविटी के थ्रू इसमें क्या होता है, बहुत सारा नर्व इंपल्सेस इंटर करता है। अगर आप दांत को देखेंगे, ठीक, तो ये जो पल्प है, पल्प में क्या होगा, पल्प में नीचे की तरफ से यहाँ पे एक स्ट्रक्चर होगा, ओपनिंग होगा, जिसको हम लोग बोलते हैं एपाइकल फोरामेन। क्या कहेंगे, एपाइकल फोरामेन। ये जो एपाइकल फोरामेन है, इसी एपाइकल फोरामेन के थ्रू the nerves, nerve का supply, nerves, blood vessels enters into the pulp, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए। अब जो है ये पल्प कैविटी आपका नेक्स्ट, अब क्या है कि जिस लिगामेंट के मदद से दांत जुड़ा हुआ रहेगा बोनी सॉकेट से, जिस बोन को हम लोग बोलते हैं एल्वियोलर बोन, ये जो जॉ का बोनी सॉकेट होगा, जिस लिगामेंट के मदद से दांत आपका जुड़ा हुआ रहेगा जॉ से, इसको हम लोग कहेंगे, यहाँ पे देखिए पेरियोडोंटल लिगामेंट। ये क्या करता है, इट अटैचेस, क्या अटैचेस करेगा, अटैचेस टीथ टू दी, किससे अटैच करेगा, एल्वियोलर बोन, ठीक है। अब जो ये आप देख रहे हैं पेरियोडोंटल लिगामेंट, ठीक है, ये लिगामेंट, ये लिगामेंट है, और यहाँ पे ये आपका ये पूरा का पूरा ये देखिए बोनी सॉकेट है। इस बोनी सॉकेट से जो अटैच्ड करेगा दांत को, इसको हम लोग बोलते हैं पेरियोडोंटल लिगामेंट। और ये पूरा का पूरा जो अभी हम लोग बात कर रहे थे ये क्या है, पल्प कैविटी है। और इसी पल्प कैविटी में आपका क्या होगा, नर्व, ब्लड वेसल्स इंटर्स इन, आ, आपका इंटर करता है, इसी पल्प कैविटी में प्रेजेंट रहता है। इंटर जिधर से करेगा, जिस स्ट्रक्चर से, इस स्ट्रक्चर को हम लोग कहेंगे एपाइकल फोरामेन। अब सीमेंटम है, सीमेंटम जो है ये सीमेंटोसाइट सेल्स सिक्रीट करता है। ये सीमेंट लाइक मटेरियल होगा जो दांत को फिक्सेशन में मदद करेगा, ठीक है। और ये बनता है, इसको कौन बनाता है, फॉर्म्ड बाय दी सीमेंटोसाइट्स, सीमेंटोसाइट्स, ठीक है। अब क्या है कि हम लोग जब टीथ स्टार्ट किए थे, टीथ का कैरेक्टरिस्टिक्स देखे, टीथ को क्या बोलते हैं, तीन पार्ट में हम लोग डिवाइड किए कि जो पार्ट एक्सपोज्ड है इसको हम लोग कहते हैं क्राउन, जो गम में है इसको नेक, और जो आपके बोनी सॉकेट में है, जॉ में एम्बेडेड है, इसको हम लोग बोल दिए रूट। अब जो एक्सपोज्ड आउटर कवरिंग जो आपको दिखता है, जो व्हाइट पोर्शन, इनामेल जो है ये क्या है, व्हाइट पोर्शन जो है, व्हाइट, ठीक, व्हाइट आउटर कवरिंग जो है टीथ का, इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, इनामेल। और इनामेल जो होता है it is the hardest part of our body. अब दांत का अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे मेन पोर्शन कौन है, तो ये डेंटिन है, ठीक है। और डेंटिन को कौन बनाता है, ये आपको याद रखना है, ओडेंटोब्लास्ट सेल। अगर यहाँ पे देखिएगा बहुत सारा कैनालिकुली, ये फाइन कैनालिकुली यहाँ पे, अ, प्रेजेंट रहता है ये, ठीक है, एकदम पतला पतला सा यहाँ पे देख रहे होंगे फिगर में, देखिए डेंटिन में प्रेजेंट होगा, ठीक है। डेंटिन याद रखना है।
इनामेल याद रखना है आपको, एपाइकल फोरामेन याद रखना है, जिस लिगामेंट से टीथ जुड़ा हुआ रहेगा उसे याद रखना है। इस लिगामेंट को हम लोग क्या बोल रहे हैं, पेरियोडोंटल लिगामेंट कह रहे हैं, ठीक है। जिससे फिक्स होगा उसको हम लोग कहेंगे सीमेंटम, और सीमेंटम को बनाने वाला जो सेल होगा इसे हम लोग कहेंगे सीमेंटोसाइट्स। तो दांत में इससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना। हम लोग क्या पढ़े, ह्यूमन टीथ जो होता है ये क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, डेफियोडेंट, ठीक है, डेफियोडेंट होगा, थीकोडेंट होगा, और इसके अलावा हम लोग क्या बोले थे, हेटेरोडेंट होते हैं। ह्यूमन जो है, वर्टिब्रेट्स जो है, हम लोग जो हैं, ह्यूमंस जो होते हैं, इनका टीथ कैसा होगा, diphyodont means two set of teeth होगा। ये बात कर चुके हैं कि एक डेसिडियस होगा जिसको हम लोग मिल्क टीथ भी बोलते हैं, दूसरा परमानेंट टीथ होगा, milk teeth is replaced by the permanent teeth. इसके बाद हम लोग बोले ह्यूमन टीथ जो होता है ये क्या कहलाता है, थीकोडंट। थीकोडंट का मतलब क्या है, it is embedded in the bony socket, jaw में ये एम्बेडेड होगा। तीसरा हम लोग क्या बात किए कि ह्यूमन का जो टीथ होता है, और ये ह्यूमन टीथ कैसा होता है, human teeth is heterodont means different types का होगा, incisor, canine, premolar and molar. अब इंसीजर का हम लोग क्या काम है पता है, इंसीजर, कैनाइन, इंसीजर कटिंग में, कैनाइन कटिंग एंड टीयरिंग में, प्रीमोलर एंड मोलर क्या चीज़ में काम करेगा, क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग में। तो टीथ में इससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है। इवन एलेवेंथ क्लास में भी जाइएगा, अगर बायो चूज किए तो आपको इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये मैक्सिमम है आपका NTSE का भी टॉपिक इसमें कवर्ड हो गया है, सब कुछ आपको याद रखना है इसमें, ठीक है। तो दांत का कौन कौन सा पार्ट हो गया, इनेमल हो गया, इनेमल जो वाइट आउटरमोस्ट कवरिंग होगा इनेमल, इनेमल के नीचे आइएगा तो आपको क्या मिलेगा, dentin, and dentin is the most important part of the teeth, ठीक है। डेंटिन को बनाने वाला कौन होगा, आपका ओडेंटोब्लास्ट सेल, ठीक है। उसके नीचे आइएगा तो आपको क्या मिलेगा दांत में, पल्प कैविटी, और इसी पल्प कैविटी में प्रेजेंट रहता है नर्व ब्लड वेसल्स, ठीक है। और ये नर्व्स ब्लड वेसल्स जो दांत के अंदर किधर से इंटर करेगा, जिस स्ट्रक्चर के थ्रू इंटर करता है, इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहेंगे, एपाइकल फोरामेन, ठीक है। तो क्लियर हुआ, बताइए, कोई बोलिए। अब दांत समझ में आया?
Yes sir.
तो बात करने जा रहे हैं Pharynx. अब what is pharynx, pharynx क्या है? तो आपको सिंपली अभी क्या समझना है, Pharynx क्या होगा, it is the common passage, ठीक है। ये कॉमन पैसेज होगा किसके लिए, common passage for the
For food.
Food and air, ठीक है। और इसको हम लोग तीन पार्ट में बांट देते हैं। Pharynx का अगर बात करें तो Pharynx को आप तीन पार्ट में बांट सकते हैं। एक होगा आपका नेजोफेरिंग्स, नेजोफेरिंग्स, ठीक है। दूसरा हम लोग क्या कहेंगे, oropharynx, and the lower most, जो सबसे, जिसको आप हाइपोफेरिंग्स भी कह सकते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सबसे लैरिंगोफेरिंग्स, ठीक है। तो नेजोफेरिंग्स जो होगा ये just behind the nasal cavity, ये जो नेजल कैविटी है, नेजल कैविटी के जस्ट बिहाइंड जो होगा, बिहाइंड the nasal cavity, ठीक है, ये नेजल कैविटी के जस्ट पीछे होगा, अ, कह सकते हैं नियर टू दी एक, अ, हमारे कान में एक ट्यूब होता है जिसको हम लोग बोलते हैं यूस्टेशियन ट्यूब, यूस्टेशियन ट्यूब के पास होगा, बिहाइंड दी नेजल कैविटी, ये behind oral cavity, behind oral cavity, और ये जो है आपका कहाँ पे होगा, लैरिंग्स वाला जो पोर्शन होगा, ठीक है। अब आइए इस फिगर को देखिए, ठीक है, आपको तीन कलर में दिख रहा है, ठीक। सबसे पहले अगर आप नेजोफेरिंग्स को लोकेट करने का कोशिश कीजिए तो ये जो कलर दिख रहा है, ये जो पोर्शन है just behind the nasal cavity, nasal cavity के जस्ट पीछे वाला जो पोर्शन होगा इसको हम लोग क्या कहेंगे, नेजोफेरिंग्स। उसके बाद आपका जो ओरल कैविटी के जस्ट पीछे, मीन्स इस कलर में, इस वाले कलर पोर्शन से जो एरिया है, ये एरिया देखिए, ये इस एरिया को हम लोग क्या कहेंगे, ये जो एरिया है इसको हम लोग कहेंगे ओरोफेरिंग्स। और ये जो लैरिंग्स वाला जो रीजन है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लैरिंगोफेरिंग्स, या sometime it is also known as hypopharynx भी आप इसको कह सकते हैं, हाइपोफेरिंग्स। अब ये यहाँ पे लैरिंग्स पे अगर देखिएगा तो आपको इस फिगर में देखिए इस जगह पे जस्ट यहाँ पे, ठीक, ये दिख रहा है सबको, ये जो पोर्शन देख रहे हैं इस जगह पे, यहाँ पे आपको एक फ्लैप लाइक कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर मिलेगा। क्या मिलेगा? एक फ्लैप लाइक कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर मिलेगा जिसको हम लोग बोलते हैं एपी,
Epiglottis.
Epiglottis.
एपिग्लॉटिस। अब जो ये एपिग्लॉटिस है, ठीक है, ये एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होगा। ये क्या होगा? एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर, ठीक। अब इसको समझिए। अब जो ये पोर्शन है, ये जो पोर्शन है, ये पोस्टेरियर पाइप जो देख रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक जो ये पोस्टेरियर पाइप दिख रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं एसोफेगस। ये क्या है? एसोफेगस है। ये आपका एसोफेगस है। अब इसको आप गलेट्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गलेट्स। यहाँ पे गलेट्स भी आप कह सकते हैं। उसके बाद इसके, इस इसोफेगस के, इसोफेगस के जस्ट आगे वाला जो पोर्शन है, इसको हम लोग क्या कहेंगे? ये जो पोर्शन है इसको मान लीजिए ये, ये क्या है, ये इसको हम लोग कहेंगे ट्रैकिया। तो अब एपिग्लॉटिस का अगर हम लोग एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर है, ये कहाँ पे प्रेजेंट है? अब हम लोग कह सकते हैं प्रेजेंट कहाँ पे? At the junction, junction of जहाँ पे एसोफेगस, ठीक है, एंड ट्रैकिया आपका अलग-अलग हो रहा है। इसोफेगस एंड ट्रैकिया जहाँ पे अलग होगा तो present at the junction of glottis, glottis and gullets. Gullets किसको बोल रहे हैं? एसोफेगस। ग्लॉटिस किसके लिए? ट्रैकिया के लिए। अब इस एपिग्लॉटिस का क्या काम होगा? What is the function of epiglottis? Epiglottis का क्या काम हो जाएगा? ये क्या करता है? It prevent the entry, prevent the entry of food. कहां पे ये फूड के एंट्री को रोकेगा? इनटू ट्रैकिया। मीन्स जब हम लोग खाते हैं, खाने के टाइम जब हम लोग सेलोइंग ऑफ फूड, फूड को अंदर करेंगे, उस समय क्या होगा कि ये एयर पाइप को कवर कर देता है और फूड आपका ट्रैकिया में नहीं जा पाएगा। अगर यहाँ पे एपिग्लॉटिस नहीं होता तो क्या होता कि ये एयर पाइप में भी फूड चले जाता। तो ये फूड के यहाँ से मान लीजिए Pharynx को हम लोग क्या बोल दिए, it is the common passage for the food and air. ये आपका एयर का और इधर ओरल कैविटी, अब इसका कॉमन पैसेज हो गया है। अगर यहाँ पे एपिग्लॉटिस नहीं होता तो फूड क्या होता, हमारे एयर पाइप में भी जाता। तो जिस समय हम लोग सलोइंग करते हैं उस समय क्या होगा कि ये जो फूड है, फूड के एंट्री को इस पाइप को का मुंह ही बंद कर देता है। पाइप का क्या करेगा, मुंह बंद कर देगा, जिसके वजह से इसमें खाना नहीं जा सकता, फूड नहीं जा सकता। फूड सिर्फ कहाँ जाएगा? तो अब जो है ये अगर इसोफेगस का बात करें तो इसोफेगस कहाँ पे प्रेजेंट होगा, इसका लोकेशन अगर हम लोग बात करें बिहाइंड the trachea, ये ट्रैकिया के पीछे प्रेजेंट होगा। ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आ रहा है Pharynx क्या है। जस्ट एक लाइन आपको याद रखना है, कॉमन पैसेज तीन है, एक एपिग्लॉटिस याद रखिएगा कि एपिग्लॉटिस क्या है। एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होगा, प्रेजेंट होगा at the junction of trachea and oesophagus, या कहिए आप ग्लॉटिस या गलेट्स। इसके जगह पे काम क्या है कि ये फूड को एयर पाइप में जाने नहीं देता है। ठीक, अब नेक्स्ट जो इसके बाद हम लोगों को पढ़ना है वो है इसोफेगस।